हेलो एव्रीवन वेलकम बैक टो माय यूट्यूब चैनल एटीजी व्लॉग साब सभी का मेरे इसने वीडियो में नए बड़े व्लॉग में स्वागा दे एक किस सप्टेवर उन्नीस सो निन्यान वे में मेरा जनम हुआ था इस प्रूच्वी पे मैं आया था और आज 25 साल हो प्लाइन एसा कुछ गूंडड़ाक के वाला नहीं है मैं मेरे भाईयों के साथ एक मंदिर में जा रहा हूँ जो पन्वेल के कुछ किलो मेटर सागे है जो पन्वेल या पन्वेल के आजूवाजु से हैं तो उनको ये मंदिर मालूम रहेगा mostly , जिनको नहीं मालूम जिनों ये मंदिर नहीं देखा है, वीडियो में बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए, उसमें मैं पूरी जानकरी देने वालो मंदिर की तुमें निकलता हूँ अभी मंदिर जाने है। श्री शेत्र पंचायतन मंदिर पुराने मुंबई पुने राजमार के पास नधाल गाउ में स्थित है, यह पनवेल से 18 किलो मीटर और करजट से 13 किलो मीटर दूर है, पनवेल से मंदिर तक पहुचने के लिए करजट और खोपोली की ओर जाने वाली बस और शेरिंग टैक्सी पनवेल बस्टॉप से उपलब्ध है, नधाल बस्टॉप से मंदिर तक चलके जाने के लिए 5-7 मिनट लगते हैं, इस शेत्र की स्थापना 13 मई 2022 को हुई थी, यह परिसर सुभ़ 6 बजे से रात के 10 बजे तक खुला रहता है, इस परिसर में 5 मंदिर है, सबसे पहले साइं बाबा का मंदिर है, दुसरा मंदिर मियूरेश्वर गनेश जी का है, उसके बाद हनुमान जी का मंदिर है, फिर शिवजी का मंदिर है, और यह भवानी माता का मंदिर है, इस दीवार पर नक्षी पद्धति से अन्य भगवान की मूर्ति बनाई गई है, यहां के कैंटीन में वड़ा पाव मात्र दस रुपे में है, पानी बोतल मात्र दस रुपे में है, और चाय निश्शुल्क है, यह परिसर काफी सुन्दर है, और सूर्यास्त के वक्त और भी खुबसूरत दिखता है, आपको इस पंचायतन शेत्र में एक बार जरूर जाना चाहिए, वीडियो में बने रहने के लिए दिल से शुक्रिया, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें,